नमस्कार दोस्तों, आज के समय में 75% बिजली की आपूर्ति थर्मल power plant द्वारा किया जाता है। ये power plant तीन हिस्सों में डिवाइड हैं, जो कि स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में चलते हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग थर्मल power plant मे जॉब कैसे पा सकते हैं, इसी के बारे में विस्तार से जानेंगे। और साथ ही iti और डिप्लोमा वालों के लिए जिन्हें जॉब संबंधित परेशानियां हैं उनके लिए कुछ एक हेल्पफुल सजेशन भी हम देंगे, जिससे कि उनको जॉब खोजने या उसकी अपडेट पाने में उसकी सहायता मिल सके। तो बिना वक्त गंवाए चलिए शुरू करते हैं। देखिए, बेसिकली power plant में तीन टाइप के जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो Btech, Diploma और iti, ये तीन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लोग थर्मल power plant में जॉब करते हैं। इन तीनों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अलग-अलग ब्रांचेज भी होते हैं। जैसे Btech और डिप्लोमा की बात करें तो उसमें है mechanical, इलेक्ट्रिकल और सी एंड आई। उसी तरह iti के अंतर्गत कुछ ट्रेड आते हैं जैसे fitter, welder, इलेक्ट्रीशियन और इलेक्ट्रॉनिक, ये सभी ट्रेड iti के अंदर आते हैं। ये तो हो गए वो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो आपको थर्मल power plant में जॉब पाने के लिए आपके एजुकेशन में ये होना चाहिए। अब हम यदि power plant में आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के आधार पर किस किस तरह का जॉब का पोस्ट मिल सकता है या मिलता है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसमें हम फ्रेशर के बेस पर ही बात करेंगे क्योंकि हमने ये वीडियो ही freshers के लिए बनाया है ताकि उनको इस वीडियो को देखकर power plant में जॉब कैसे पाएं उसके लिए एक, अ, मतलब हेल्पफुल साबित हो सके। अगर आप Btech हैं और आपका ब्रांच mechanical है तो आपको वहां पर दो डिपार्टमेंट हैं जो मिल सकते हैं। पहला mechanical से ऑपरेशन डिपार्टमेंट आपको मिल सकता है और दूसरा mechanical से ही mechanical मेंटेनेंस डिपार्टमेंट मिल सकता है। ऑपरेशन डिपार्टमेंट में आपको एज ए डेस्क इंजीनियर की पोस्ट मिलती है, लेकिन उसके लिए अगर आप फ्रेशर हैं तो एक साल की ट्रेनिंग होती है। उस ट्रेनिंग को जब तक आप कंप्लीट करेंगे उसके बाद आप डेस्क इंजीनियर इन चार्ज में, मतलब चार्ज में मिल सकता है आपको डेस्क इंजीनियर उस डेस्क को चलाने के लिए एज ए डेस्क इंजीनियर। लेकिन अगर आप mechanical मेंटेनेंस में जाते हैं तो वहां पर भी आपको छः महीने या साल भर की ट्रेनिंग दी जाती है। उसके अंतर्गत आप ट्रेनिंग करने, अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट होने के बाद आप उसी डिपार्टमेंट में as a maintenance engineer job करते हैं। सेम उसी तरह जो Btech और डिप्लोमा वाले इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हैं उनको भी अगर इलेक्ट्रिकल हैं तो एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर उनको एक साल के स्टार्टिंग में ट्रेनिंग दी जाती है और उसके बाद एज ए इलेक्ट्रिकल इंजीनियर वो अपना जॉब करते हैं। डिप्लोमा में भी प्रोसेस तो सेम है, लेकिन इसमें कंपनी किस पोस्ट पर हायर कर रही है ये आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। हो सकता है एज ए डिप्लोमा आपको इंजीनियर ना लेके जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पर, पोस्ट के लिए आपको उस कैंपस में, अ, अ, मतलब बताती है कि आप इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं। उसमें मतलब आप जॉब डिस्क्रिप्शन देखेंगे किसी भी कैंपस में बैठने के लिए तो बताया रहेगा बाकायदे कि अगर आपका क्वालिफिकेशन डिप्लोमा है तो आप किस पोस्ट के लिए जा रहे हैं, डिप्लोमा में आप डेस्क इंजीनियर पे जा रहे हैं या फिर जूनियर इंजीनियर के पोस्ट पे जा रहे हैं।
नॉर्मली डिप्लोमा के बाद आपको एक साल की ट्रेनिंग दी जाती है और उसके बाद एज ए जूनियर इंजीनियर आपको पोस्ट दिया जाता है। लेकिन Btech और डिप्लोमा का जॉब जो है, जो जॉब करना है, एक जो दोनों का कार्यभार है, वो लगभग लगभग समान ही होता है, एक बराबर ही होता है। नेक्स्ट है iti. इसमें भी तीन चार ट्रेड हैं, जैसे fitter, welder, इलेक्ट्रीशियन। लेकिन iti के साथ साथ अगर आपने सेकेंड क्लास बॉयलर ऑपरेटर का कोर्स किया हुआ है या एग्जाम क्वालिफाई किया हुआ है, तो आपको थर्मल power plant में एज अ बॉयलर ऑपरेटर भी जॉब मिल सकता है, उस पोस्ट पर भी आप काम कर सकते हैं। अब इस वीडियो का इंपॉर्टेंट पार्ट कि जॉब पाएं कैसे। जॉब क्वालिफिकेशन तो है हमारे पास, लेकिन हम जॉब पाएं कैसे, जॉब मिले कैसे। जैसा कि हम सभी को पता है कि एज ए फ्रेशर जॉब मिलना थोड़ा मुश्किल होता है, खास करके गवर्नमेंट सेक्टर में और प्राइवेट सेक्टर में भी power plant में जॉब मिलना फिलहाल के टाइम में थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन उसके लिए समय समय पर प्राइवेट सेक्टर या गवर्नमेंट कंपनियां क्या करती हैं कि वो कॉलेज में कैंपस ले जाती हैं या फिर कहीं-कहीं अपना कैंपस मतलब लगाती हैं। ज़्यादातर फ्रेशर को जो उन लोग हायर करती हैं वो कैंपस सिलेक्शन के थ्रू ही करते हैं। आप उस कैंपस में बैठकर एग्ज़ाम क्वालिफाई करके जॉब पा सकते हैं। लेकिन इसके बाद भी वो आते हैं जिनका जॉब क्वालिफाई नहीं हो पाता या फिर सीट बहुत कम होने की वजह से काफ़ी लोग जॉब नहीं ज्वाइन कर पाते हैं। तो उनके लिए क्या है कि जैसे कितने भी आजकल power plant हैं या फिर हाइड्रोलिक हाइड्रो power plant हैं, उनमें O&M कंपनियां या किसी प्रोजेक्ट के तहत भी काम कराते हैं। तो अगर आपके कोई कांटेक्ट में हैं या फिर उस तरह के लगता है कि वहाँ पे हम अपना कांटेक्ट उस कंपनी से या O&M से कर सकते हैं या वो भी अपनी वैकेंसी उसी तरह से निकालते रहते हैं, तो उसके थ्रू भी आप उस कंपनी को ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि एक एज अ थर्ड पार्टी उस कंपनी में ज्वाइन करेंगे। जैसे रिलायंस की एक कंपनी है, थर्मल power plant है, उसमें कोई तीसरा कंपनी अपना O&M चलाता है, यानी ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस देखता है, तो उसके थ्रू भी वो आप जॉब ज्वाइन कर सकते हैं एज अ फ्रेशर सीखने के लिए। मतलब उसमें आप जॉब भी करेंगे, साथ में ट्रेनिंग भी चलती रहेगी, सीखते रहेंगे। हाँ, उसमें एक चीज़ है कि सैलरी थोड़ी कम रहती है स्टार्टिंग में, लेकिन आप अगर उसको जॉब को सीखते हैं तो वहाँ से एक्सपीरियंस गेन करके आपको आगे के लिए हेल्पफुल हो सकता है। अब इसके बाद भी अगर आपका कोई इस O&M में या फिर थर्मल power plant में जो थर्ड पार्टियाँ वर्क कर रही हैं या करा रही हैं, उसकी वैकेंसी का कोई अपडेट आपको नहीं मिल रहा है या आपको कुछ भी नहीं पता चल पा रहा है, लेकिन आप चाहते हैं कि हमें अपडेट मिलती रहे, तो लास्ट में निराश ना हो। आप हमारे चैनल का ये वीडियो देख रहे हैं तो हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। All India power plant employ sector करके एक व्हाट्सएप ग्रुप है जिसका संचालन हमारे पवन सर द्वारा किया जाता है। इस व्हाट्सएप ग्रुप में O&M से या फिर कंपनी से जो भी वैकेंसीज आती हैं, या फ्रेशर के लिए या फिर एक्सपीरियंस के लिए, वो इस व्हाट्सएप ग्रुप में आते रहते हैं कि कहाँ पर किस कंपनी में कितनी वैकेंसी है, कितनी सीट खाली है, या कौन सी O&M कंपनी में अभी इंजीनियर्स की ज़रूरत है या freshers की ज़रूरत है, इसकी अपडेट आती रहती है। तो आप इस ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। ज्वाइन होने के लिए आप हमें इस इंस्टाग्राम पर, जो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, इस इंस्टाग्राम पर आप मैसेज कर सकते हैं या फिर हमारे ईमेल आईडी पर भी आप अपना रिज्यूम सेंड कर सकते हैं।
ध्यान दें कि ये व्हाट्सएप ग्रुप आपके जॉब लगने की गारंटी नहीं देता, ये सिर्फ आपके जॉब अपडेट के लिए है। ये वीडियो आप उन दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए जिन्हें इसकी ज़रूरत है। ऐसे ही पावर प्लांट और भी जॉब से रिलेटेड वीडियोस की अपडेट हमारे चैनल पर आते रहती हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर करें। Thank you.